नमस्कार बच्चों, आज हम आपकी पुस्तक वेवसाइक अध्यान के दूसरे भाग के ग्यारवे अध्याय विपढन का तीसरा भाग देखने जा रहे हैं। एक समयोजन स्थापित करके विपढन को संपन्निक किया जाता है। विपढन की इन चार गतिविधियों के मिश्रण को विपढन मिश्र के नाम से जाना जाता है। पिछले भाग में हमने इस मिश्र के दो घटको उत्पाद और मूल्यक की चर्चा की। आज हम इसके अन्य दो भागों प्रवर्तन वा भॉतिग वितरन की बात करेंगे भॉतिग वितरन में वो सभी क्रियाएं आती हैं जो वस्त्वों को निर्माता से ले जाकर घ्रहक तक पहुचाने के लिए आवश्यख होती हैं वस्त्वों यह उत्पादों के पैकेज तियार होने बृन्ड होने मूल और इधारन आदी सब कुछ करने के बाद भौतिक विजरन का एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान हो जाता है क्योंकि यह जरूरी है कि उत्पादों को सही स्थान पर सही मात्रा में सही समय पर ग्राहक को उपलब्द कराये जाएं उधारन के लिए मान लीजिए एक डिटर्जेंट टिक्या का ग्राहक उसकी गुणवत्ता से संतुष्ट है मूल्य से खुश है और वह उसे खरीदना चाहता है वह एक फुटकर विक्रेता के पास जाता है वह उस उत्पाद को मांगता है लेकिन यदि वहाँ उत्पाद उपलब्द नहीं है तो इसके ही कोई दूसरे ब्रांड के उत्पाद को खरीद लेगा इससे हमारे ब्रांड या हमारे उत्पाद की विक्री में गिरावट आएगे क्योंकि जब ग्राहक उसको खरीदना चाहता था तो वहाँ उसके पास नहीं था इसलिए यह विपड़न करताओं का दायत्व हैं कि वो वस्तुओं को सही समय पर सही स्थान पर उपलब्द कराएं ताकि ग्रहक आसानी से उसे खरीश सकें बहुतिक वित्रण को सफल बनाने के लिए एक उत्पादक को कुछ मुख्य क्रियाओं पर ध्यान देना होता है जैसे कि परिवहन भंडारन आदी आईए इन में से कुछ मुख्य क्रियाओं पर चर्चा करें बहुतिक वित्रण में सबसे पहला काम आदेश प्रक्रियन का होता है आदेश प्रक्रियन का अर्थ है कि हम एक बार ग्राहक से आदेश प्राप्त करने के बाद उस आदेश को सही समय पर तीवर्ता से पूरा करें हम यह सुनर्शित करें कि ग्रहक को अपने आदेश देने के बाद उत पौद को प्राप्त करने केलिए जादा प्रितिक्छा नहीं करनी पड़ें। इसके लिए हम तुरंत उसके आदेश को मिलने के बाद उत्पाद को तयार गरवाएंगे, वो उसके संग्रहन आदी पर ध्यान देंगे, उसको तुरंत वहां से निकालकर परिवहन माध्यमों के द्वारा ग्रहाक तक पहुँचाएंगे, इसलिए आदेश प्रक्रिण के माध्यम चुनना होता है, ताकि उत्पाद ना केवल सही समय पर सही तरीके से पहुचे बल्कि उसमें किसी प्रकार का नुक्सान ना हो। परिवहन माध्यम के चैन के साथ-साथ हमें वस्तूओं का भंडारण भी सही प्रकार से करना होता है भंडारण के क्रिया वस्तूओं के उत्पादन और मांग के बीच समय के अंतर को पाटने का काम करते हैं यानि यदि हम भंडारन करके रखेंगे, तो जैसे ही कोई भोकता वस्तू की मांग करेगा, तो हम तुरंत भंडार ग्रह से निकाल कर वस्तू को वहां तक पहुंचा सकते हैं, तो हो सकता है कि उत्भोकता द्वारा वस्तू की मांग करने के बाद उत्पादन करने में समय लग जाए और फिर ग्रहक को उसकी प्रतिक्षा करनी पड़े और हो सकता है ग्रहक हमें चोड़कर किसी अन्य कंपनी की वस्तू को खरीद ले इसलिए भंडारन भी एक महतुपूर प्रक्रिया है जो उत्पादन और मांग के बीच के समय को कम करती है इसके अलावा हमें अपने वस्तू को पहले बेचना है कौन से को बाद में बेचना है हमें किस वक्त कितनी मात्रा का संग्रह करके रखना है कहीं हम जादा स्टॉक ना रख लें इससे फिर हमारे स्टॉक की बरबादी होगी नुकसान होगा कहीं हम बहुत कम स्टॉक ना रखें कि हम अपने तक पहुंचाने के सही चैनल का चुनाव करें, परिवहन के सही माध्यम का चुनाव करें, भंडारन सही करें, तो हम यह सुनिश्चित कर पाएंगे, कि हमारे उत्पाद, हमारे भोगताओं तक सही समय पर, सही जगह पर पहुच पाएंगे, इन क्रियाओं को ही भौतिक वितर कार्य विपडन में जो किया जाता है वह है परवरतन का कार्य प्रवरतन को हम प्रमोशन भी कहते हैं एक कंपनी अच्छी गुणवत्ता वाली वस्तुका अत्पादन कर सकती है उसकी उचित कीमत निर्धारित कर सकती है उसे विक्री केंद्रों तक उपलब्द भी करा सकती है ताकि ग्रहक वहां तक पहुंचे लेकिन हो सकता है यह सब कुछ करने के बाद भी बाजार में माल की बिक्री ना हो बाजार में उचित संप्रेशन की कमी से ऐसा हो सकता है यानि यदि हमने अपने ग्रहकों तक अपने बाजार तक अपने वस्तु की सूचना उसकी गुणव होना जरूरी है यदि उचित संप्रेशन नहीं होगा तो ग्रहक को उत्पाद के संबंद में या किस प्रकार से उत्पाद उसकी आवश्चताओं को पूरा कर रहा है उत्पाद के लाब क्या है इन सबसे जुड़ी जानकारिया और ग्यान प्राप्त नहीं होगा वह उसकी जो संप्रेशन किया जाता है उस कारी को ही प्रवर्तन का या प्रमोशन का नाम दिया जाता है अब प्रवर्तन का मतलब तो हमने समझ लिया यानि हमें ग्रहकों को अपने उत्पाद के बारे में उसके लाब के बारे में बताना है वह उन्हें अकरशित करना है उत्पाद को को शामिल किया गया है ऐसी चार तकनीके हैं जिने विज्ञापन व्यक्तिक विक्रे विक्रे समवर्धन वह प्रचार के नाम से जाना जाता है यदि हम विज्ञापन की बात करें तो विज्ञापन प्रवर्तन का सबसे सामानी रूप में उपयोग में आने वाला तकनीक कहा ज यानि इसके अंदर उत्पादक व्यक्तिगत रूप से ग्रहकों से नहीं जुड़ते बलकि आव्यक्तिगत रूप से हम उभुकताओं तक सूचना पहुचाते हैं यह संपरेशन का ऐसा माध्यम है जिसका भुकतान भी उत्पादक द्वारा या प्रायोजग द्वारा किया ज सकते हैं हम टीवी रेडियो आधी पर एक विज्यापन देकर एक साथ लाखों लोगों तक अपने उत्पाद की जानकारी पहुचा सकते हैं दूसरा विज्यापन के द्वारा ग्रहकों की संतुष्टी वा विश्वाश में वृद्धी होती है यानि जब ग्रहक किसी उत्प पहुचाने में पैसा खर्च कर रही है और उत्पाद के ये गुण है तो उन गुणों को लेकर ग्रहक के मन में एक विश्वाश भी पैदा होता है इसके अलावा विज्यापनों को प्रवर्तन की एक मित्व यही तकनीक यानि कम खर्चिली तकनीक भी माना जाता है ऐसा इस हमारे लिए कम हो जाती है इसलिए से एक कम खर्चिला तकनीक माना जाता है इन लाभों के अलावा विज्यापनों की आलोचना भी होती है उसमें कुछ कमया भी बताई जाती है जैसे कि विज्यापन व्यवसाय की लागत में व्रिद्धी करते हैं गैर जरूरी व्रिद्धी ग्रहकों को उठाना पड़ते हैं। दूसरा, विग्यापन कई बार क्रेताओं में असमंजस भी पैदा करते हैं। अत्यदिख विग्यापनों के कारण क्रेताओं में असमंजस पैदा हो जाता है कि उन्ने क्या खरीदना है और क्या नहीं खरीदना। यह एक प्रकार की परिशानी पैदा करता है तीसरा विग्यापन कई बार सामाजिक मूलियों में कमी करते हुए पाए जाते हैं कई बार विग्यापन ग्रहाकों को ब्रहमित करने का कारी करते हैं ग्रहाकों से जूट बोलने का कारी करते हैं जो की हमारे सामाज के मूलियों में गिरावट पैदा करता है इसी प्रकार विज्यापनों के माध्यम से कई बार कंपनिया घटिया उत्पादों की विक्री भी करती है यह भी विज्यापन की बड़ी आलोचना या कमी मानी जाती है इसलिए कई बार कंपनिया विवसाय विज्यापन के बजाए दूसरी तकनीक ज सीधे वहां तक पहुँच कर संदेश को मौखिक रूप से प्रस्तुत किया जाता है जैसा कि इसका नाम कहता है यह संप्रेशन का एक व्यक्तिक रूप है कमपनिया विक्री के लिए ग्रहकों से संपर्क करने के लिए उत्पाद के संबंद में जागरुकता पैदा करने के लिए उत्पाद की पसंद विक्सित करने के लिए विक्रे करताओं की न्यूक्तिय करती हैं जिनने हम सेल्समेन या सेल्सपरसंस के नाम से जानते हैं ये विक्रे करता सीधा ग्रहकों तक पहुंचते हैं, उनसे मिलते हैं, उनसे बात चीत करके उनके मन में उत्पाद के प्रती विश्वास पैदा करने की कोशिश करते हैं व्यक्तिगत विक्रेंक के बी खुछ विशिष्टाय मिलते हैं विशिष्ता निकल कर आती है इसमें व्यास उत्पादक और ग्राहक के बीच हमें만 समभन्द विक्सित होता है तीसरा इसमें प्रत्यक्ष प्रति उत्तर का भी विकल्प उपलब्ध होता है यानि ग्रहकों के मन में यदि कोई शंका है कोई सवाल है तो तुरंट सामने ही उनको उसके उत्तर मिल जाते हैं इसमें अपव्यय यानि फिजूल खर्ची भी कम होती है इसमें बहुत बड़े-बड़े विज्यापनों के तरह खर्च नहीं करना पड़ता तो इस प्रकार कई कंपनिया इन फायदों के वज़ा से व्यक्दिकत विक्रय के माध्यम को चुनती हैं और इसके द्वारा अपने का प्रवर्तन करने के कोशिश करती हैं प्रवर्तन की तीसरी तकनीक है विक्रय समवर्धन यानि सेल्स प्रमोशन इसके अंदर लग्भू अवधि में यानिल्प काल में अपने वत्पाद की विक्री को बढ़ आने के लिए अपनाय काने वाले कदम शामिल हैं इसमें क्रेताओं को वस्तु या सेवाओं के तुरंत क्रय करने के लिए प्रुचसाहित करने के कोशिश के जाती है इसके अंदर कई सारी तक्नीकों का इस्तेमाल किया जा सकता है जैसे की छूट या कटौती चूट या कटौती का अर्थ है उभोग लिए प्रदाओं को वस्तु के मूल्य में सीधा छूट दे रहा है मानलीजिये किसी गाड़ी के क्रय मूलय में हम 10-20,000 रुपय की छूट दे तो यह सीधी छूट चूट के नाम से दी जाती है जब कि कई बार वस्तु के मूल्य में प्रतिशत गिरावट करके या कटौती क परके उन्हें यही छूट प्रतिशत के रूप में प्रदान की जाती है आपने कई बार कई वस्तुओं के लेबल या पैकेज पर देखा होगा उस पर दस प्रतिशत 20 प्रतिशत की कीमत में छूट दी जाती है इस प्रकार की छूट देकर कुछ समय तक उभोगताओं को करने की कोशिश के जाती है इसके अलावा उत्पादों का मिश्रण भी एक अच्छा तरीका है अल्पकाल में योजनाय के तौर पे ग्रहकों को आकर्शित करने का उत्पादों के मिश्रण में कैई बार एक वस्तू के साथ दूसरी वस्तू मुफ्त दी जाती है जैसे की मात्रा उन्हें ग्रहकों को उपहार सुरुप दी जाती है इसमें बाई टू गेट वन फ्री या बाई वन गेट वन फ्री जैसे कई आपने तक्नीके आसपास के बाजारों में देखी होंगी यानि एक या दो या एक निश्चित मात्रा खरिदने पर साथ में एक और मात्रा कोशिश करती है आजकल एक और तक्नीक इसके अंदर काफे इस्तमाल की जा रही है खासकर बड़े उत्पादों में जैसे गाडियां घरों की विक्रियादी में कम्पनिया उभुकताओं को शून या ब्याज या प्रतिशत पर वित्य की सुविधा उपलप्त कराती है फाइ यह उजनाय बहुत लंबे समय तक नहीं होंगी थोड़े समय के लिए अल्पकाल में ग्रहकों को आकर्शित करने के लिए इन तक्नीकों का उप्योग किया जाता है विक्रय समवर्धन के अलावा प्रवर्तन की चौती तक्नीक है जन संपर्क या पब्लिक रिलेशन एक संग विप्रण विभाग द्वारा पूरा किया जाता है एक व्यवसाय को अपने ग्रहकों आपूर्ती करता हो या व्यापारियों या अन्य सभी जुड़ेवे लोगों से प्रभावी सूचना या समप्रेशन करना होता है क्योंकि विक्रय या लाब में व्रिद्धी हेतू ये अच्छे संबंद बनाके रखना जनता की नजरों में अपनी एक अच्छी इमेज बनाके रखना आजकल कंपनियों के लिए अनिवारी हो गया संगठन तथा उसके उत्पादों के प्रत्यक्ष संपर्क में आने वाले या सामाने जनता के साथ संबंद बनाना जन संपर्क कह लाता है इसके लिए कंपनियां कई कदम उठाती हैं ताकि जनता के बीच उनकी हमेशा पहचान बनी रहे जनता के नजरों में कंपनी की छवी या व्यक्तिगत उत्पादों के प्रवर्तन वा संग्रक्षण हितु कई प्रकार के कारिकरम करके जन संपर्क स्थापित किया जात इस प्रकार अपनी चवी को गिरने से रोकना उधारन के लिए कुछ समय पहले जब एक नूडल बनाने वाली कंपनी को सरकार के तरफ से उनके कच्छे माल में कुछ कमी के लिए बंद किया गया बैन किया गया तो तुरंत उस कंपनी ने एक प्रेस कॉन्फरेंस या प्रेस वारता करके ग्रहा को सच्छमा मांगी वह उन्हें प्रामिसी अवादा किया कि वह तुरंथ और अच्छी गुणवत्ता के साथ वापस आएंगे इस प्रकार अपनी छवी को गिरने से रोकना जनता को इस तरह के दावे अवादे करना उनके साथ संपर्क बनाए रखना आज क समय में किसी भी कंपनी के लिए एक महत्वपूर कार्य हो गया है इसलिए कंपनियां इसके लिए कई तरह के कदम उठाती हैं जैसे कि प्रेस वारता या प्रेस संपर्क करना समय समय पर बड़ी-बड़ी कंपनियां प्रेस वारताएं करती हैं प्रेस वारताओं की जरिए व कम्पनी के उतपाद के लोगों को क्या फायदे हो सकते हैं प्रेसवारताओं के अलावा कम्पनिया उतपाद के प्रचार के कुछ अन्यमाध्यम अपनाती हैं जैसे किसी समारह, किसी फंक्षन या किसी खेल कूद के आयोजन में कम्पनियां प्रायोजग बनकर वहां अपने उत्पाद को उत्पाद की एक छवी प्रस्तुत करती है ताकि जादा से जादा लोगों की नजरों में उत्पाद बना रहा है इस प्रकार उत्पाद के प्रचार को करके ग्रहकों के या अन्य लोगों की नजरों में कम्पनी अपनी छवी को हमेशा जीवित रखने की कोशिश करती है। इसके अलावा कम्पनियों का जो जन संपर्क विभाग है वह लौबी प्रचार करने की कोशिश भी करता है। लौबी प्रचार का अर्थ है कि सरकार वो सरकार से जुड़े विभागों में निरंतर पहचान वो संपर्क बनाए रखना ताकि कल को जरूरत पढ़ने पर सरकारी विभागों से काम करवाये जा सके और अपने कंपनी के लाब को आगे बढ़ाये जा सके इसके अलावा जन संपर्क विभाग उच्च अधिकारियों को परामर्श भी देता है क्योंकि जन संपर्क विभाग या विपणन विभाग जनता के वह अन्य लोगों के संपर्क में रहता है तो उन्हें पता होता है कि कंपनी वह उसके पाद के लिए क्या सही है या क्या नही ग्रहकों को क्या चाहिए और क्या नहीं तो इससे जुड़ीवी कई सूचनाएं वा परामर्श वो कंपनी के उच्छ अधिकारियों तक पहुंचाते हैं जन संपर्क के माध्यम से कंपनी निम्नलिखित विपड़न उद्देशों को प्राप्त कर सकती है वो जनता के बीच अपने उत्पाद वो कंपनी के बारे में जागरुकता पैदा कर सकती है अपनी कंपनी की अच्छी छवी बनाकर जनता के मन में विश्वास्त पैदा कर सकती है विक्रे कर्मियों को प्रेरणा दी जा सकती है इसका अर्थिया है कि यदि किसी कमपनी की छवी अच्छी है तो जो विक्रे करमी है जो salesman या salesperson है उन्हें उत्पाद को बेचने में दिक्कत नहीं होगे क्योंकि उस कमपनी या उस उत्पाद के बारे में लोग पहले से ही जानते होंगे वह एक अच्छे छवी रखते होंग इस प्रकार जन संपर्क विपणन में आने वाली एक बहुत ही महत्वपूर करिया है तो बच्चों इस तरह आज हमने विपणन मिश्र के दो मुख्य घटकों भौतिक वित्रन और प्रवर्तन के बारे में जाना इस अध्याय के तीनों भागों को मिला कर यदि देखा जाए तो आपने विपणन की कई बारीकियों को विस्तार में सुना वो समझा होगा आप यह जान पाए होंगे कि विपणन किसी भी विवसाई के लिए बहुत महत्वपूर है और साथी महत्वपूर होने के अलावा ये बहुत जटिल प्रक्रिया भी है इसलिए विपणन का यानि मूल्य और प्रवर्तन यानि प्रमोशन इसलिए इने 4P के नाम से भी जाना जाता है मैं आशा करता हूं इस अध्याए के अंदर सिखाए गए सभी पहलू आपको अच्छे से समझाया होंगे क्योंकि यह अध्याए ना केवल आपके विशय में महत्वर रखता हैं बल झाले डाले बलाए ना ग्याता हैं झाले दिए अध्याए ना कंवरा आपके विज़ में महत्ता हैं यह अध्याए इस अध्याए बलाएं यह अध्याए तो ऑल्म पो झाल झाल